उमेश पाल की हत्या करने के बाद बमबाज गुड्डू मुस्लिम मेरठ पहुंचा था। माफिया अतीक अहमद के बहनोई डॉक्टर अखलाक ने गुड्डू मुस्लिम को अपने घर में पनाह दी थी। एसटीएफ और पुलिस जांच पड़ताल में पता चला है कि उमेश पाल की हत्या के बाद तीसरे दिन शूटर मेरठ पहुंचे थे। शूटर गुड्डू यहां करीब 18 घंटे तक रहा था। एसटीएफ को अखलाक के घर की CCTV फुटेज हाथ लगी है, जिसमें गुड्डू मुस्लिम अतीक की बहन के घर पर जाते दिखा। जांच पड़ताल में यह भी पता चला है कि गुड्डू के आने के बाद अतीक के बहनोई ने घर के CCTV को बंद करा दिया था। इसके बाद अखलाक ने डीवीआर भी छिपा दी थी। एक दिन पहले ही एसटीएफ अतीक के बहनोई अखलाक को गिरफ्तार कर मामले का खुलासा हुआ। एसटीएफ ने डीवीआर को जब्त कर लिया है। पूछताछ के दौरान अखलाक ने बताया कि बमबाज गुड्डू को उन्होंने पचास हजार रुपये भी दिए थे। पुलिस और एसटीएफ ने छानबीन शुरू की तो पता चला है कि मेरठ में रहने वाला अतीक का बहनोई डॉक्टर अखलाक परदेवा पीछे से अतीक गैंग की मदद कर रहा है। उसने शूटरों को संरक्षण भी दिया। सबूत मिलते ही शनिवार को धूमनगंज थाना प्रभारी राजेश मौर्य और चौकी इंचार्ज प्रीत पांडे ने मेरठ एसटीएफ की मदद से वहां पर छापेमारी करके डॉक्टर अखलाक को गिरफ्तार कर लिया। रविवार को धूमनगंज पुलिस उसे प्रयागराज लाई। पूछताछ के बाद पुलिस ने बताया कि उमेश पाल की हत्या के बाद पांच लाख का इनामी गुड्डू मुस्लिम यहां से मेरठ पहुंचा था। वहीं पर पेशे से डॉक्टर अखलाक ने उसकी मदद की थी। डॉक्टर अखलाक जेल में बंद अतीक और अशरफ से भी फोन पर बातचीत करता था। अब पुलिस अखलाक की कॉल डिटेल खंगाल रही है।